हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Competitive Academia में। इस सीरीज़ में हम पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के MCQs डिस्कस कर रहे थे shankarias और drishtiias से। तो चलिए शुरुआत करते हैं जहां तक हमने किया था उसके आगे से। पहला प्रश्न है आज का, पिग्मी हॉग पाया जाता है। तीन ऑप्शन दिए गए हैं, तो पूछा गया कहाँ पे पाया जाता है या फिर इन सभी में पाया जाता है। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य, Campbell Bay National Park, Namdapha Tiger Reserve या फिर इन सभी जगह पर। तो इसका उत्तर है ए, मानस वन्यजीव अभ्यारण्य। और जो पिग्मी हॉग है ये पिग की सबसे छोटी प्रजाति है। इसके अलावा ये घोंसला बनाती है, उसमें रहती है। और मानस वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थानीय एंडेमिक है, यहीं पर ही पाई जाती है सिर्फ। और मानस वन्यजीव अभ्यारण्य ये असम में है। इसके अलावा कैंपबेल बे नेशनल पार्क ये ग्रेट निकोबार में है, अंडमान निकोबार आइलैंड जो है वहाँ पर निकोबार। और नामदाफा ये अरुणाचल प्रदेश में है। यहाँ पर फ्लाइंग स्क्वेरिल पाई जाती है और वो भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। पिग्मी हॉग भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, ये सुमेलित करना है। इलवारी इलवीरा चूहा ये कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है पूर्वी घाट में। Malabar civet Western Ghat, flying squirrel ये अरुणाचल प्रदेश। अभी हमने ऊपर डिस्कस भी किया था पहले प्रश्न में। तो इसका आंसर हो जाएगा, तीनों साम एक साथ सुमेलित हैं ये, इसका आंसर हो जाएगा बी। और ये तीनों के तीनों क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं। जो जीव जंतु क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं आप उन पर ज़रूर ध्यान दिया करिए, क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है ऐसा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन अंडे देने वाले स्तनधारी हैं? यानी कि ऐसे स्तनधारी जो अंडे देते हैं, ओवो वीवी पैरस बोलते हैं इन्हें, ओवो वीवी पैरस, ओ यू एस। तो कौन कौन सा इसमें? एकिडना और प्लेटिपस, यानी कि दो और तीन। इसके अलावा एकिडना और प्लेटिपस ये दोनों ऑस्ट्रेलिया और गिनी तट के आसपास पाए जाते हैं। ये दोनों के दोनों क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं। और हाँ, ये दोनों, इसका ऑप्शन हो जाएगा बी। आगे देख लेते हैं, कश्मीरी हिरण या फिर जिसे हंगुल भी बोलते हैं, दाचीगाम नेशनल पार्क में पाया जाता है। दाचीगाम नेशनल पार्क ये श्रीनगर के आसपास है, यानी कि जम्मू कश्मीर में। और गंगा नदी डॉल्फिन ये आपको पता है नेशनल एक्वेटिक एनिमल है हमारा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन अपने मेटिंग डांस के लिए जाना जाता है? जेडॉन कॉर्सर, सफेद पेट वाला बगुला, बंगाल फ्लोरिकन या हिमालयन बटा बटेर। तो इसका उत्तर है बंगाल फ्लोरिकन।
ये जेडॉन कर्सर ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, आंध्र प्रदेश में पाया जाता है, वहीं का एंडेमिक है, छोटा सा पक्षी होता है एक। और जो सफ़ेद पेट वाला बगुला ये मेनली नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पाया जाता है और ये सारे के सारे क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। ये मिलान करना, ये सारे दिए गए हैं, बीमारियां दी गई किसके कारण होती हैं उससे मिलान करना है। तो तपेदिक यानी कि टीबी किससे होता है? टीबी होता है माइकोबैक्टीरियम से, पहले का डी हो जाएगा। और रिंडर पेस्ट, रिंडर पेस्ट होता है माइक्रोबिली वायरस से। फुट एंड माउथ डिजीज ये एफएमवी वायरस से होता है, फुट एंड माउथ वायरस से। एंथ्रेक्स बैसिलस एंथ्रेसिस से होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। अगला प्रश्न देखते हैं। नियतात्मक प्रक्रियाएं यानी कि डिटर्मिनिस्टिक प्रक्रियाएं वे प्रक्रियाएं होती हैं जहां विलोपन का कारण मानवीय गतिविधियां होती हैं। यानी कि कोई भी जीव या जंतु की प्रजाति जो है अगर वो विलुप्त हो रही है उसका रीज़न अगर मानवीय गतिविधियां हैं, जैसे कि मानव के द्वारा उनके आवास का नष्ट किया जाना या फिर किसी प्रकार का पॉल्यूशन क्रिएट किया जाना, तो वैसी प्रक्रियाएं डिटर्मिनिस्टिक प्रक्रियाएं कहलाती हैं। ये कथन सही है। अगला प्र, दूसरा कथन इसमें है स्टोकेस्टिक प्रक्रियाएं यादृच्छिक घटनाओं के रूप में होती है जिससे प्रजातियों का विलोपन होता है। तो ये भी सही है कि जो स्टोकेस्टिक प्रक्रियाएं होती हैं उसमें जो नेचुरल फिनोमिना होते हैं उनकी वजह से अगर प्रजातियों का विलोपन होता है, जैसे कि ज्वालामुखी फट गया किसी आइलैंड के ऊपर तो वहाँ की कोई वो स्पीशीज वहीं पाई जाती थी और वो विलुप्त हो गई, या कुछ और ऐसा कुछ हो तो उसको स्टोकेस्टिक प्रक्रियाएं बोलते हैं। तो ये दोनों कथन सही हैं। पूछा गया है कि इसमें कौन सा कथन सही है, तो ये दोनों कथन सही हैं। अगला प्रश्न है जाइलम और फ्लोएम के बारे में। जाइलम भोजन को पत्तियों से तने तथा जड़ों तक पहुंचाता है, तो ये गलत है, ये फ्लोएम करता है। और फ्लोएम जल और पोषक तत्वों को जड़ों से शाखाओं और पत्तियों तक पहुंचाए, तो ये फ्लोएम नहीं जाइलम करता है। तो ये दोनों उल्टे लिखे हुए हैं, तो पूछा गया कि कौन सा सही है, तो दोनों में कोई भी नहीं सही है, दोनों उल्टे लिखे हुए हैं। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से वे कारक जो फाइटोप्लैंक्टन्स को प्रभावित करते हैं। प्रकाश करेगा, पोषक तत्व ये भी करेंगे, तापमान ये भी करेगा, सैलिनिटी लवणता ये भी करेंगे, यानी कि इसका उत्तर हो जाएगा सी, ये चारों फाइटोप्लैंक्टन्स को प्रभावित करते हैं। अगला प्रश्न है संरक्षित क्षेत्र, वन्यजीव अभ्यारण्य, राष्ट्रीय उद्यान, ये सब किसके अंतर्गत आते हैं? तो इसका उत्तर है वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972।
अगला प्रश्न है, कंजर्वेशन रिजर्व के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला है कि इसका प्रबंधन संरक्षण रिजर्व प्रबंधन समिति के द्वारा किया जाता है, सही है। दूसरा है थिरुपाथिमारथुर संरक्षण रिजर्व देश में स्थापित पहला संरक्षण रिजर्व है। तो ये दोनों कथन सही हैं। और ये था कहाँ पे स्थापित किया गया था? तमिलनाडु में। तो पूछा गया कौन सा कथन सत्य है, दोनों कथन सत्य हैं, इसका आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न देखते हैं, मैन और बायोस्फीयर प्रोग्राम और बायोस्फीयर रिजर्व नेटवर्क पूछा गया है कि किसके द्वारा स्थापित किया गया। तो ये दोनों की दोनों पहल यूनेस्को की हैं और इंडिया में 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं, जिसमें से 11 को मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में निम्नलिखित में से सबसे अधिक सुरक्षा किसे दी जाती है? तो जो कोर जोन होता है किसी भी बायोस्फीयर रिजर्व का, उससे सबसे ज़्यादा सुरक्षा दी जाती है। जो बफर जोन होता है उसे भी कुछ उसमें छूट होती है, जैसे कि रिसर्च के लिए लोग जा सकते हैं या घूमने के लिए जा सकते हैं, लेकिन सुरक्षित वो भी होता है। जो संक्रमण जोन होता है वहाँ पर जो ट्राइब्स वगैरह रहती हैं वो रह सकती हैं, वहाँ से सूखी लकड़ियाँ वगैरह इकट्ठा कर सकती हैं, लेकिन कोई भी इंडस्ट्रियल वहाँ पर डेवलपमेंट नहीं होगा और पेड़ वेड़ नहीं काटे जाती, ये रिस्ट्रिक्शंस होती है, रिस्ट्रिक्ट ये भी रिस्ट्रिक्टेड होता है संक्रमण जोन भी। अगला प्रश्न है, विश्व में हॉटेस्ट हॉटस्पॉट कितने हैं? नहीं पूछा गया निम्न में हॉटेस्ट हॉटस्पॉट हैं, तो मेडागास्कर ये भी है, फिलीपींस ये भी है, भारतीय रेगिस्तान ये हॉटेस्ट हॉटस्पॉट में नहीं आता है, जैसा कि आपको पता है यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा नहीं है। इंडो बर्मा क्षेत्र ये भी हॉटेस्ट हॉटस्पॉट में आएगा, क्योंकि जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया है वहाँ पर बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, जो इंडो बर्मा क्षेत्र है। तो हॉटेस्ट हॉटस्पॉट वर्ल्ड में आठ हैं। कौन कौन से हैं? एक तो मेडागास्कर हो गया, फिलीपींस हो गया, सुंडालैंड, ब्राज़ील और Brazil Atlantic forest, Caribbean, Indo Burma क्षेत्र और इसके अलावा वेस्टर्न घाट वाला जो पश्चिमी पश्चिमी घाट और श्रीलंका तक है, और ईस्टर्न आर्क और कोस्टल फॉरेस्ट ये आएंगे तंजानिया वाले। तो ये सारे आठ हैं। अगला प्रश्न है, प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया था। तो प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में प्रारंभ किया गया और 1992 में प्रोजेक्ट हाथी शुरू किया गया था। 1999 में प्रोजेक्ट सीसर टर्टल से सी टर्टल के कंजर्वेशन के लिए शुरू किया गया था, प्रोजेक्ट सी टर्टल। और 2009 में स्नो लिपर्ड को प्रिजर्व करने के लिए स्नो लिपर्ड प्रोजेक्ट शुरू किया गया था। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह एक वैधानिक निकाय है, हाँ ये एक स्टेट्यूटरी बॉडी है और प्रधानमंत्री के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाती है, ये भी सही है, यानी कि पहला कथन सही है। दूसरा है, यह राज्य सरकार द्वारा तैयार संरक्षण योजनाओं को मंजूरी प्रदान करता है, तो ये भी सही है। आप याद रखिएगा कि बाघ संरक्षण से रिलेटेड कोई भी परियोजना तैयार की जाती है, सबको मंजूरी यही प्राधिकरण देता है, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण। तो इसमें दोनों सही हैं। क्या पूछा गया? सही कथन पूछा गया, तो दोनों सही होंगे इसके। अगला प्रश्न देखते हैं, हाथी मेरे साथी अभियान किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? पर्यावरण और वन मंत्रालय, wild life trust of India, United Nation environment programme, राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड। तो जो पहले के दो हैं, इन दोनों के द्वारा प्रोजेक्ट हाथी शुरू, सॉरी हाथी मेरे साथी जो अभियान है ये शुरू किया गया था। और wild wild life trust of India इसका मुख्यालय देहरादून में है। हाथी मेरे साथी अभियान 2011 में शुरू किया गया था, देहरादून। और हाथी जो है ये हमारा नेशनल हेरिटेज एनिमल है। माइक कार्यक्रम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? माइक का फुल फॉर्म है monitoring illegal killing of elephant. तो अगर फुल फॉर्म आपको पता है तो आप बता सकेंगे ऐसे ही कि ये हाथी से रिलेटेड है और ये 1992 में प्रारंभ किया गया था, 1992। अगला प्रश्न है, प्रोजेक्ट हंगुल किसके संरक्षण हेतु प्रारंभ किया गया था? हंगुल कश्मीरी हिरण को बोलते हैं जो दाचीगाम में पाया जाता है, दाचीगाम नेशनल पार्क में। और हंगुल ये रेड डियर की एक प्रजाति है। दाचीगाम आपको पता होगा श्रीनगर में है, जम्मू कश्मीर में। अगला प्रश्न देखते हैं, समुद्री कछुए के संरक्षण के लिए समुद्री कछुआ परियोजना एक पहल है, किसकी किसकी ये पहल है? पर्यावरण एवं वन मंत्रालय, भारतीय वन्यजीव trust, United Nation Development Programme यानी कि यूएनडीपी और लास्ट वाला यूएनईपी। तो पहले के जो तीनों हैं, इन तीनों की ये संयुक्त परियोजना है, जिसमें से जो पर्यावरण एवं वन मंत्रालय इसके लिए नोडल मिनिस्ट्री है, यूएनडीपी इसे असिस्टेंट प्रोवाइड करता है और इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी भारतीय वन्यजीव ट्रस्ट है। तो इसका उत्तर हो जाएगा बी, वन टू और थ्री। अगला प्रश्न देखते हैं, सेवन एक है, ये क्या है? तो सेवन का फुल फॉर्म है South Asia W wild life enforcement network, यानी कि ये कहीं ना कहीं साउथ एशिया से रिलेटेड है, वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड है। तो ये साउथ एशियन कंट्रीज़ में जो वाइल्ड लाइफ ट्रैफिकिंग होती है उसको रोकने के लिए एक ये नेटवर्क है। इसमें साउथ एशिया के आठ देश सम्मिलित हैं। कौन-कौन से देश? सबसे पहले अपना इंडिया तो होगा, इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, नेपाल, श्रीलंका, ये आठ देश। गिद्ध प्रजनन और संरक्षण केंद्र स्थापित किया गया है, ये ऑप्शन दिए गए हैं, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान। तो गिद्ध प्रजनन और संरक्षण केंद्र हरियाणा के पिंजौर में स्थापित किया गया है। इसके अलावा बक्सा जो कि वेस्ट बंगाल में है और गुवाहाटी जो कि असम में, यहाँ पर भी गिद्ध प्रजनन के लिए और संरक्षण के लिए केंद्र स्थापित किए गए हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, डिक्लोफेनाक, डिक्लोफेनाक के उपयोग से किस जानवर की जनसंख्या में भारी कमी आई है? आपको पता होगा डिक्लोफेनाक जो कि एक दर्द निवारक है, इसके इस्तेमाल से जो गिद्ध हैं उनकी जनसंख्या में बहुत ज़्यादा कमी आई है, इसीलिए इसको बैन भी कर दिया गया है। इंडिया में ये बैन है। इसकी जगह पर अब मेलॉक्सिकैम यूज़ किया जाता है। पहले दर्द निवारक की जगह लिए ये डिक्लोफेनाक यूज़ किया जाता था, अब मेलॉक्सिकैम यूज़ किया जाता है। ये भी प्रश्न पूछा गया है कि क्या यूज़ किया जाता है अब इसकी जगह पर। अगला है दम घोटू गैस किसे कहते हैं? तो कार्बन मोनोऑक्साइड को दम घोटू गैस कहते हैं। इसीलिए कहते हैं कि अंगीठी वगैरह जलाकर बंद कमरे में नहीं सोना चाहिए, क्योंकि जो उससे कोयला वोयला जलता है उससे कार्बन मोनोऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होती है और इसकी जो बाइंडिंग एफिशिएंसी है, बाइंडिंग पावर है हीमोग्लोबिन के साथ, वो ऑक्सीजन के कंपेयर में बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर कमरे में ऑक्सीजन भी है और कार्बन डाइऑक्साइड भी है और आप इनहेल करते हैं दोनों को, तो ऑक्सीजन की जगह पर कार्बन मोनोऑक्साइड उससे बाइंड हो जाएगा हीमोग्लोबिन से, तो धीरे धीरे शरीर में ऑक्सीजन की कमी होती जाती है और इंसान को पता भी नहीं चलता है और उसकी मृत्यु हो जाती है दम घुटने से। तो इसीलिए कहते हैं कि सोते टाइम अंगीठी वगैरह जो कोयले वाली होती है नहीं जलाना चाहिए। अगला प्रश्न है, अर्थ ओवरशूट डे की अवधि प्रतिवर्ष कम होती जा रही है, ये कथन है। उसका कारण है प्राकृतिक संसाधनों का दोहन बढ़ता जा रहा है। तो कथन और कारण दिए गए हैं। तो आपको पता होगा अर्थ ओवरशूट डे क्या होता है कि पृथ्वी की एक क्षमता है कि एक साल में लिमिटेड रिसोर्सेज ही प्रोड्यूस कर सकती है।
तो अर्थ ओवरशूट डे हम उस दिन को मानते हैं जिस दिन एक साल में जितना पृथ्वी प्रोड्यूस कर सकती है उतना हमने कंज्यूम कर लिया है। तो अभी आपको पता होगा कि अगस्त में ये पड़ता है, यानी कि पूरे साल में जितना पृथ्वी प्रोड्यूस करती है उतने रिसोर्सेज हम अगस्त में कंज्यूम कर लेते हैं। तो धीरे धीरे ये, ये अवधि कम होती जा रही है। आप 2000 की शुरुआत में देखेंगे तो ये सितंबर अक्टूबर में आती थी, और पहले नाइनटीन सेवेंटीज़ के आसपास देखेंगे तो ये और आगे आती थी नवंबर दिसंबर के आसपास। तो देखेंगे धीरे धीरे ये कम होती जा रही है। तो ये क्या दर्शाता है कि जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनका दोहन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। तो कथन भी सही है और उसका कारण भी सही है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ए। अगला प्रश्न देखते हैं। मानव केंद्रित दृष्टिकोण मानव के साथ सभी जीवों को समान महत्व देता है, ये गलत है। मानव केंद्रित दृष्टिकोण प्रकृति को साधन और मानव हितों को साध्य मानता है। मानव केंद्रित दृष्टिकोण में यह है कि जो भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो सारे मानव के लिए हैं, आप उनका अंधाधुंध दोहन करो। और जीव केंद्रित दृष्टिकोण ये मानता है कि सबके जो अधिकार हैं वो सभी के बराबर अधिकार हैं, सभी को समान महत्व देता है। तो दोनों उल्टे लिख गए हैं और पूछा है कि उपर्युक्त में से कौन सा सही है, तो कोई भी नहीं सही है क्योंकि दोनों उल्टे लिख गए हैं। अगला प्रश्न है, ये कथन दिया गया है और कारण दिया गया है। कथन है, पर्यावरण संरक्षण के प्रति लोगों को संवेदनशील बनाने की आवश्यकता है। सही है, पर्यावरण को अगर कंजर्व करना है, और उसका रीजन है कि पर्यावरण शिक्षा तथा पर्यावरण के प्रति संवेदनशीलता पर्यावरण संरक्षण में सहायक है। तो कथन भी सही है और उसका कारण भी सही है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ए। अगला प्रश्न देखते हैं। ये तीन कथन दिए गए हैं और इसमें से बताना है कि असत्य कथन कौन सा है। प्रश्न में ये चीज जरूर ध्यान रखना कि सत्य पूछा गया है या असत्य पूछा गया है, हाँ में पूछा गया है, ना में पूछा गया है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमें प्रश्न आता है लेकिन ये ना पढ़ने की वजह से सही से प्रश्न गलत हो जाता है। तो दिए गए इसमें विदेशी प्रजातियां किसी पारितंत्र में प्रवेश कर वहां की मूल प्रजातियों को प्रभावित करती हैं, सही है। इन्वेजिव स्पीसीज के बारे में ये प्रश्न है, इन्वेजिव स्पीसीज, तो ये सही है। इन्वेजिव स्पीसीज जिस पारितंत्र में जाती हैं तो वहाँ के मूल प्रजातियों के को इफेक्ट करती हैं। और दूसरा इसमें यह प्रजातियां अपने प्रभाव एवं अत्यधिक प्रजन, प्रजनन क्षमता के कारण उस पारितंत्र में अपना अधिकार जमा लेती हैं, तो ये भी सही है। तीसरा है पार्थीनियम अथवा अमेरिकी खरपतवार एक विदेशी प्रजाति है जो कि आयातित गेहूं के साथ भारत में आई, तो ये भी सही है। यानी कि उपर्युक्त में से प्रश्न पूछा गया कौन सा असत्य है, तो इसमें से कोई भी असत्य नहीं है, तीनों सही, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्न कथनों पर विचार कीजिए और उसके बाद पूछा गया कि सही कथन इसमें से कौन सा है। दो कथन दिए गए। पहला कथन है, प्रजातियों की संख्या में वृद्धि से खाद्य जाल अधिक विस्तृत एवं जटिल हो जाती है। ये सही है। जितनी ज़्यादा प्रजातियां होंगी उतने ज़्यादा उनके लिए ऑप्शन होंगे, उतने ज़्यादा एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट रहेंगी। तो इससे क्या होगा कि जो खाद्य जाल होगी वो विस्तृत हो जाएगी और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। जटिल एवं विस्तृत खाद्य श्रृंखला जैव विविधता हेतु हानिकारक है, तो ये गलत है। जितनी ज़्यादा विस्तृत होगी और जटिल होगी खाद्य श्रृंखला, वो पारितंत्र के लिए उतने ज़्यादा सहायता करती है, उसकी स्टेबिलिटी में हेल्प करती है। क्योंकि अगर मान लीजिए कि एक जीव के पास दस ऑप्शन है खाने के लिए, तो अगर एक ख़त्म भी हो जा सकता है तो नौ के ऊपर वो सर्वाइव कर सकता है। लेकिन अगर मान लीजिए कि वो एक ही के ऊपर डिपेंड है और वो ख़त्म हो जाता है तो फिर वो जीव भी ख़त्म हो जाएगा। तो इसलिए जितने ज़्यादा ऑप्शन होंगे, जितनी बड़ी खाद्य श्रृंखला होगी, जितना विस्तृत खाद्य जाल होगा, उतना ज़्यादा कोई पारितंत्र स्थिर होगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा सही पूछा गया है तो पहला केवल इसमें सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। ये दो ऑप्शन दिए गए हैं, कथन और कारण। उसके बाद नीचे कुछ ऑप्शन दिए गए, उससे आंसर बताना है। कथन है, जैव विविधता की दृष्टि से भारत विश्व के शीर्ष दस देशों में शामिल है। तो ये कथन बिल्कुल सही है। रीजन इसका क्या है? भारत क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व के दस, दस शीर्ष देशों में शामिल है। तो रीजन जो रीजन है ये, ये कथन तो सही है, लेकिन ऊपर वाले का ये एक्सप्लेनेशन सही नहीं है, क्योंकि जैव विविधता का एरिया से कुछ लेना देना नहीं होता है। आप राजस्थान में देख लो, इतना विस्तृत क्षेत्रफल है, लेकिन जैव विविधता वहाँ पर बहुत कम है। वहीं आप गोवा में देख लो या अंडमान निकोबार द्वीप समूह पे देख लो, क्षेत्रफल बहुत कम है लेकिन जैव विविधता बहुत ज़्यादा है। तो क्षेत्रफल का जैव विविधता से संबंध नहीं होता है। तो दोनों कथन सही हैं लेकिन स्पष्टीकरण नहीं है। ये ए और आर दोनों सही हैं लेकिन स्पष्टीकरण सही नहीं है। अगला प्रश्न है कि ये चार टर्म्स दिए गए हैं, सामने एक्सप्लेनेशन दिया गया है, मिलान करना है। मार्सुपियल्स कौन से होते हैं? आपको पता है जो अपने अविकसित शिशुओं को रखने के लिए जिनके पास एक शिशुधानी होती है, जैसे कि कंगारू हो गया, तो ये मार्सुपियल्स में आते हैं। तो पहले का सी हो जाएगा, बी और सी दो ऑप्शन हो सकते हैं। अगला मिलाते हैं ओवो वीवी पैरस, अभी हमने ऊपर डिस्कस किया कि अंडे देने वाले स्तनधारी को बोलते हैं, तो दूसरे का ए हो जाएगा, यानी कि आंसर हो जाएगा सी। तो मोलस्क क्या होते हैं? जिनका बाहरी आवरण कठोर होता है। रेप्टाइल्स क्या होते हैं? ये इनके शरीर पर स्केल्स पाए जाते हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं। ये कथन दिए गए हैं और इसमें से सत्य कथन का चुनाव करना है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड उड़ने वाले भारी पक्षियों में से एक है, तो ये सही है। सुमात्रन राइनो गेंडे की पाँच प्रजातियों में सबसे बड़ी प्रजाति है, ये गलत है। सही कथन पहले ही हो जाएगा क्योंकि सुमात्रन राइनो जो है ये गेंडे की पाँच प्रजातियों में से सबसे छोटी प्रजाति है और इंडिया से ये विलुप्त हो चुके हैं। नेचुरली नहीं पाए जाते, जंगल में नहीं पाए जाते, आप किसी चिड़ियाघर में पाए जाते हो तो वो अलग बात है, लेकिन नेचुरल हैबिटेट इनका इंडिया में अब नहीं है, जंगल से ये विलुप्त हो चुके हैं। भारत में घड़ियाल केवल चंबल नदी में पाए जाते हैं, ये भी गलत है। आसपास की और भी जो बेतवा नदी हो गई या और भी नदियां हैं उसमें पाए जाते हैं, घाघरा नदी हो गई। ऑलिव रिडले कछुआ केवल हिंद महासागर में पाया जाता है, ये भी गलत है। ऑलिव रिडले हिंद महासागर में पाया जाता है, अटलांटिक ओशन में भी पाया जाता है, पैसिफिक ओशन में भी पाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। ये पूछा गया है कि कौन कौन सा सही इसमें सुमेलित है। जंगली गधा ये कहाँ पाया जाता है? कच्छ का रण क्षेत्र, वहां पे पाया जाता है, सही सुमेलित है। संगाई हिरण, डांसिंग डियर भी इसको बोलते हैं, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क मणिपुर पाया जाता है, ये भी सही है। केबुल लामजाओ, कीबुल नहीं होगा, केबुल होगा, ये सही कर लीजिएगा। मणिपुर में है केबुल लामजाओ, ये भी सही है। और कच्छ ये गुजरात में है, नाम से जैसे पता चल रहा है। लाल पांडा पश्चिमी घाट, ये गलत है। तो कौन कौन सा सही सुमेलित, पहला और दूसरा सही सुमेलित है। जो रेड पांडा है ये मेनली नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पाया जाता है, जैसे कि असम हो गया, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, इन राज्यों में पाया जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से असत्य कथन का चुनाव कीजिए। अब ये चीज़ यहाँ पे ध्यान देना है कि असत्य कथन चुनना है। लाइकेन जो होते हैं कवक और शैवाल के बीच सहजीवी संबंध को दर्शाते हैं, तो ये कथन सही है। कवक में क्लोरोफिल अनुपस्थित होता है, फंगस में क्लोरोफिल अनुपस्थित होता है, ये भी सही है। जिम्नोस्पर्म नग्न बीजी पौधे होते हैं, ये भी सही है। इनका जो सीड होता है उनके बाहर कवर नहीं पाया जाता है। कीट भक्षी पौधे कीटों को मारकर अपना भोजन प्राप्त करते हैं, तो ये गलत है। तो गलत चुनना है तो यही सही हो जाएगा। कीट भक्षी पौधे ऐसी जगहों पर पाए जाते हैं जहां पर नाइट्रोजन की कमी होती है, तो ये नाइट्रोजन की जो कमी होती है उसको पूरा करने के लिए कीटों को मारते हैं। इनमें क्लोरोफिल पाया जाता है, भोजन ये अपना फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया द्वारा स्वयं बनाते हैं, लेकिन नाइट्रोजन के लिए कीटों को मारते हैं, जैसे कि नेपेंथीस हो गया, घटपर्णी जिसको बोलते हैं हिंदी में। अगला प्रश्न है, आईयूसीएन से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दिए गए हैं और पूछा गया है कि इसमें से असत्य कथन कौन सा है।
पहला कथन है, विलुप्त प्रजातियां वह प्रजातियां हैं जिन्हें एक समय काल में न देखा गया हो, तो ये सही है। दूसरा है, यदि 10 वर्षों में किसी प्रजाति की जनसंख्या 90% से अधिक की कमी आती किसी जनसंख्या में तो उसे क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में रखा जाएगा। ये भी सही है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड का ये भी एक क्राइटेरिया है, केवल यही क्राइटेरिया नहीं है, ये भी एक क्राइटेरिया है। अगला है, यदि किसी प्रजाति की जनसंख्या 250 से कम हो और पिछले 3 वर्षों में 25% की कमी आई हो तो उसे इंडेंजर्ड श्रेणी में रखा जाएगा। तो ये गलत है, उसे इंडेंजर्ड श्रेणी में नहीं बल्कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में रखा जाएगा। तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड की एक है। इसके अलावा और भी क्रिटिकली इंडेंजर्ड के लिए क्राइटेरियाज हैं, जैसे कि केवल 50% या उससे कम परिपक्व सदस्य संख्या शेष बची हो, या फिर 10 वर्षों में 50% की कमी नहीं, 10 वर्षों में 50% प्रजातियों के विलुप्त होने का खतरा हो। ये सारे क्रिटिकली इंडेंजर्ड के लिए होते हैं। तो असत्य कथन इसमें कौन सा है? जो तीसरा कथन है वो असत्य है। अगला प्रश्न है, ये कुछ टर्म्स दिए गए हैं और आगे जो है उनका एक्सप्लेनेशन दिया गया है और पूछा गया है कि सुमेलित नहीं है, इसमें से बताना है कि कौन कौन से सुमेलित नहीं है। पहला है केमोफ्लॉज, अत्यधिक गर्म वातावरण से बचने के लिए शारीरिक निष्क्रियता, ये गलत है। केमोफ्लॉज वो होता है कि कोई भी जीव के अंदर ये टेंडेंसी होती है कि वो अपने आसपास के पर्यावरण में खुद को छुपा लेता है। जैसे कि आप तेंदुओं को, तेंदुए को देखोगे तो वो सूखी पत्तियों के बीच में बैठ जाएगा और ऐसा लगेगा कि सूखी पत्तियां पड़ी हुई हैं। बहुत सारे ऐसे स्नैक्स होते हैं जो पेड़ की टहनियों के बीच में छुप जाते हैं। वाइन स्नैक जो होता है वो ऐसा लगेगा ग्रीन कलर का होता है, ऐसा लगेगा कोई पेड़ की टहनी है। या कोई ऐसे स्नैक होते हैं जो सूखी स्नेक होते हैं, सांप जो सूखी लकड़ी की तरह होते हैं, या बहुत से ऐसे कीट पतंगे छोटे होते हैं, तितलियां होती हैं, फूल की तरह ही लगती है, तो वो जो उनके अंदर ये क्वालिटी होती है वो केमोफ्लाज कहलाती है। तो पहला सुमेलित नहीं है। तो <clears throat> अगला है एस्टिवेशन, प्राणियों की परिवेश में घुल मिल जाने की क्षमता, ये तो केमोफ्लाज का हो गया। एस्टिवेशन क्या होता है? बहुत ज़्यादा गर्मी से बचने के लिए जो कोई जीव है वो अपनी शारीरिक निष्क्रियता कम कर देता है और इसको बोलते हैं एस्टिवेशन। तो पहला और दूसरा ये सुमेलित नहीं है। और हाइबरनेशन क्या होता है? बहुत ज़्यादा ठंडक से बचने के लिए शारीरिक निष्क्रियता अपनी कम कर लेता है जीव, उसको हाइबरनेशन बोलते हैं। होम्योस्टैटिस क्या होता है? कि शरीर के तापमान को स्थिर रखना, जैसे कि गर्मियों में हम बहुत ज़्यादा पसीना निकालते हैं ताकि शरीर के टेम्परेचर को स्थिर रखा जा सके, तो ये, ये होम्योस्टैटिस कहलाता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें तथा सही कथन का चुनाव करें। जलवाष्प ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए सबसे बड़ा योगदान करता है, सही है। मानव सीधे तौर पर इसे उत्सर्जित करने के लिए जिम्मेदार नहीं, ये भी सही है। इनडायरेक्टली हम जलवाष्प को क्रिएट करते हैं, तो इसके लिए आंसर हो जाएगा पहला और दूसरा, यानी कि दोनों। अगला है, निम्न में से कौन सा कार्बन डाइऑक्साइड का मुख्य स्रोत है? जीवाश्म ईंधन का दहन, जैसा कि आपको पता है जीवाश्म ईंधन जलाने से बहुत सारी गैसें निकलती है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है, तो ये उसका मुख्य स्रोत है। जुगाली करने वाले पशु, तो ये क्या करते हैं, ये सी एच फोर यानी कि मीथेन निकालते हैं। और आर्द्र भूमि, ये तो कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करती है, उसके लिए सिंक की का काम करती हैं। एल्युमिनियम और अर्धचालक विनिर्माण जैसी गतिविधियां या औद्योगिक प्रक्रियाएं ये भी नहीं है। अगला है, निम्न में से कौन सी महत्वपूर्ण ग्रीन हाउस गैस है? Chlorofluorocarbon, methane, nitrous oxide, black carbon, तो ये सभी हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग क्षमता के आधार के रूप में काम करती है, यानी कि किस गैस को बेस मान करके हम दूसरी गैसों की ग्लोबल वार्मिंग क्षमता को काउंट करते हैं या उनका आकलन करते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड की जो ग्लोबल वार्मिंग क्षमता होती है उसको हम एक मानते हैं। अब अगर कोई ऐसी गैस है जो इससे ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है, एफिशिएंसी इससे ज़्यादा है, तो उस, वो उसका पॉजिटिव में मान, मान होता है, और जो कम है उसका नेगेटिव में होता है। जैसे कि आप मीथेन का देखोगे तो उसका जो ग्लोबल वार्मिंग क्षमता है उसकी 21 है, यानी कि वो कार्बन डाइऑक्साइड की क्षमता में 21 गुना अधिक ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है। उत्तरदायी नहीं, क्योंकि वो क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड करता है, उसकी क्षमता इतनी ज़्यादा है, कार्बन डाइऑक्साइड की अपेक्षा वो 21 गुना ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग क्रिएट करता है। और ऐसे ही अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चुनाव करना है। इसमें सही देखना है। निक्रियस क्लाउड अपनी चमक के कारण मदर ऑफ पर्ल के रूप में जाने जाते हैं, तो जो निक्रियस क्लाउड होते हैं उन्हें मदर ऑफ पर्ल बोलते हैं, सही है ये। सभी प्रकार के ध्रुवीय समताप मंडलीय बादलों में नाइट्रिक एसिड होता है, तो ये गलत है, इसका पहला ही सिर्फ सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और गलत विकल्प का चुनाव कीजिए। कार्बन अनुक्रम में कार्बन डाइऑक्साइड का निपटान करने की तकनीकी का वर्णन है, यानी कि कार्बन मिटिगेशन की बात की जा रही है, और कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन केवल प्राकृतिक सिंक में ही किया जा सकता है। कार्बन अनुक्रम यानी कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन होगा, मिटिगेशन नहीं होगा। कार्बन अनुक्रम में कार्बन डाइऑक्साइड का निपटान करने की तकनीक का वर्णन है, ये सही है। और कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन केवल प्राकृतिक सिंक में ही किया जा सकता है, तो ये गलत है, क्योंकि जहाँ से हम पेट्रोल निकालते हैं या जहाँ से कोयला निकालते हैं तो जगह खाली हो जाती है, तो वहाँ पर हम कार्बन डाइऑक्साइड को या कार्बन को वहाँ पर अनुक्रम करते हैं, वहाँ पर सिक्वेस्ट्रेशन किया जाता है। तो केवल प्राकृतिक सिंक में नहीं किया जाता है, मानव निर्मित जो कृत्रिम होता है उसमें भी किया जा सकता है। तो इसमें गलत कथन हो जाएगा दूसरा। अगला प्रश्न है, ग्रीन कार्बन संदर्भित करता है। तो ग्रीन कार्बन जो होता है प्रकाश संश्लेषण के द्वारा वो कार्बन जो पौधे और मिट्टी में संग्रहित हो जाता है उसे बोलते हैं ग्रीन कार्बन। तटीय, जलीय और समुद्री कार्बन सिंक में संग्रहित कार्बन, तो ये होता है ब्लू कार्बन, ब्लू कार्बन। और कार्बन टैक्स लगाकर उत्सर्जन को नियंत्रित करना है तो कार्बन टैक्स अलग का अलग ही एक कॉन्सेप्ट है, जिसमें कि अगर जो भी कार्बन प्रोड्यूस करते हैं उसके लिए टैक्स देना पड़ता है। इसी के अलावा एक कार्बन को कम करने के लिए कार्बन क्रेडिट एक नया कॉन्सेप्ट लाया गया। इसमें क्या होता है कि हर एक को एक सीमा दी जाती है, लिमिट दी जाती है कि आप इससे ज़्यादा कार्बन का उत्सर्जन नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप उससे कम करते हैं तो वो क्रेडिट आपके पास रहेगा, और दूसरी कंपनी अगर उससे ज़्यादा करती है तो आप वो क्रेडिट उसे बेच सकते हैं, और अगर आप ज़्यादा करते हैं उस लिमिट से तो आपको क्रेडिट खरीदना पड़ेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित जियो इंजीनियरिंग पद्धतियों में से पृथ्वी के तापमान को कम करने के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है। तो कृत्रिम ज्वालामुखी सही है, अंतरिक्ष में दर्पण दर्पण स्थापित करना ये भी सही है, जल निकाय में पादप प्लवक की स्थाप लवण, क्या गलत हो गया ये, जल निकाय में पादप प्लवक की मात्रा को बढ़ाना, ये प्लवक होगा। तो कृत्रिम ज्वालामुखी, क्योंकि ज्वालामुखी आपको पता है जब वो फटता है तो सल्फर डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा गैस निकलती है और धुंध छा जाती है। इससे क्या होता है कि टेम्परेचर पृथ्वी का कम हो जाता है। और अंतरिक्ष में दर्पण स्थापित करना, ये भी एक नया कॉन्सेप्ट। इसमें क्या होता है, बहुत सारे दर्पण स्थापित कर देते हैं अंतरिक्ष में एक सीक्वेंस में, इससे जब उस पर सनलाइट पड़ती है तो रिफ्लेक्ट हो जाती है। अब जब कम सनलाइट आएगी पृथ्वी पे तो टेम्परेचर भी धीरे धीरे कम होगा। जल निकाय में पादप प्लवक की मात्रा बढ़ाना, तो पौधे आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा अवशोषित करते हैं, तो और कार्बन डाइऑक्साइड एक ग्लोबल ग्रीन हाउस गैस है, तो ये भी पृथ्वी के तापमान को कम करने में सहायक है। कृत्रिम पौधे लगाना, तो ये भी तो इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा डी। चारों टेक्निक से हम कम कर सकते हैं पृथ्वी का तापमान। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चुनाव करें। जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभाव को कम करने के लिए अनुकूलन एक उपाय है, तो ये सही है। मिटिगेशन में ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को कम करने के उपाय सम्मिलित हैं, तो ये भी सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेशनल एक्शन प्लान में सम्मिलित नहीं है। नेशनल एक्शन प्लान आपको पता होगा 2008 में आया था। National action plan for climate change इसका पूरा नाम है, 2008 में आया था। और इसमें आठ मिशन थे। कौन कौन से? राष्ट्रीय सौर मिशन था, national mission for enhance energy efficiency जिसे हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय विस्तारित ऊर्जा दक्षता mission, national mission for sustaining the Himalayan ecosystem और national mission for sustainable western Ghat. Western Ghat के लिए कोई उसमें नहीं था। और भी थे राष्ट्रीय जल मिशन, राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन और ऐसे और भी थे धारणीय आवास के लिए राष्ट्रीय मिशन, ऐसे आठ मिशन थे इसमें टोटल। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय संचार यानी कि नेटकॉम, इसका वित्त पोषण किया जाता है, तो वैश्विक पर्यावरण सुविधा के द्वारा इसका वित्त पोषण किया जाता है। अगला है, एकीकृत आवास के मूल्यांकन के लिए ग्रीन रेटिंग की कल्पना की गई है। पर्यावरण और वन मंत्रालय, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, टेरी। तो इसमें से नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय और टेरी, ये दोनों मिलकर के ग्रीन रेटिंग प्रोवाइड करते हैं। ग्रीन रेटिंग क्या होती है कि कोई भी जो बिल्डिंग होती है उसमें आपने कितने सस्टेनेबल तरीके से उसको बनाया, जैसे कि उसमें जो पानी का यूज़ होगा तो कितना आप पानी को रीयूज़ करते हैं, रेन वाटर हार्वेस्टिंग का क्या सिस्टम है, उस बिल्डिंग में कितनी कम लाइट यूज़ होती है, यानी कि नेचुरल लाइट से आप कितना ज़्यादा फ़ायदा उठाते हैं, और उसमें उसके टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए कितना कम मेहनत करनी पड़ती, नेचुरली कैसे टेम्परेचर मेंटेन होता है। अगर बहुत ही कॉम्पैक्ट होगी, सफोकेशन होगा, एसी चलानी पड़ेगी तो एसी का कम से कम यूज़ हो, इस तरीके से उसको बनाना कि बहुत अच्छा वेंटिलेशन हो तो ठंडा रहेगा, और सोलर लाइट का यूज़ करना, तो इन सब बेसिस के ऊपर ग्रीन रेटिंग दी जाती है। तो ये टेरी और नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय की पहल है। अगला प्रश्न है, क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर पर राष्ट्रीय पहल ये किसकी है? तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी कि इंडियन काउंसिल फॉर एग्रीकल्चर, ये क्या होगा, एग्रीकल्चरल रिसर्च, ICAR यही होगा, हाँ, Indian council for agricultural research. इसकी स्थापना कब की गई थी? ये इसकी पहल है, क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर पर राष्ट्रीय पहल। इसकी स्थापना 1929 में की गई थी और ये स्वतंत्रता के पूर्व बनी हुई एक बॉडी है, याद रखना। इसके ऊपर प्रश्न कई बार पूछा गया है कि चार आपको बॉडी दे दी जाती हैं और पूछा जाता है निम्न में से किसका, किसकी स्थापना स्वतंत्रता से पहले की गई थी, या पूछ लेंगे स्वतंत्रता के बाद की गई थी। तो अगर आपको एग्जैक्ट ईयर ना भी याद रहे तो एटलीस्ट आपको ये पता होना चाहिए कि ये कब किया गया था। डायरेक्ट भी पूछ, कई बार पूछा गया है कि कई सारे ईयर दे देते हैं और कई सारी बॉडी दे देते हैं, पूछते हैं इनको मिलाने को दे देते हैं कि बताइए कब कौन स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न है केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्थान, तो ये हैदराबाद में स्थित है। और जो एरिड एरिया रिसर्च के लिए, एरिड, एरिड जोन के लिए जो है शुष्क भूमि के जो लिए है वो हैदराबाद में है, और जो शुष्क क्षेत्र के लिए है वो, वो जोधपुर में है। ये याद रखिएगा क्योंकि इसमें अक्सर कंफ्यूजन हो जाता है। शुष्क भूमि कृषि वाला वो हैदराबाद में है। अगला है joint implementation clean development mechanism emission trading, ये सब किससे रिलेटेड है? तो ये क्योटो प्रोटोकॉल से रिलेटेड है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ये ओजोन से रिलेटेड है, ओजोन लेयर के कंजर्वेशन से, संरक्षण से। पेरिस जलवायु संधि है तो क्लाइमेट चेंज से, नागोया प्रोटोकॉल ये भी क्लाइमेट चेंज से ही है। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और आपके अगर कुछ सुझाव हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा Telegram चैनल जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें डेली MCQs आते हैं। तो आप लोग चैनल, Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Facebook का भी लिंक दिया गया है, Facebook पेज भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर भी जो UPSC और PCS से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है पोस्ट की जाती है रेगुलर, रेगुलरली, और वहाँ पर भी क्वेश्चंस पोस्ट किए जाते हैं, तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, इससे आगे डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।